स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप निकाली गई है। तो अगर आप भी ITI पास आउट हैं और आप इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करके अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हो सकती है। कई सारे ट्रेड्स की इसमें वैकेंसी है, आइए पूरा डिटेल देखेंगे एंड कैसे सिलेक्शन होगा, कैसे आपको अप्लाई करना है, सब कुछ देखेंगे इसी वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा एंड साथ में हमारा टेलीग्राम चैनल है Tech Study ITI, आप हमें वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है, वहाँ पे हम आपके साथ सारी अपडेट और पीडीएफ शेयर करते रहते हैं। आइए इसका पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है, जिससे आप आसानी से अपने ही मोबाइल फ़ोन से फॉर्म अप्लाई कर पाएँ। यह है ऑफिशियल नोटिफिकेशन भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स हर कदम देश के नाम, ठीक है। इसमें ओपन है application form apprenticeship India dot G O V dot in के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड लास्ट डेट है पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस। एंड कहाँ के लिए आया वैकेंसी, तो ये वैकेंसी जो है ये है आपका B R D air force station Chandigarh के लिए, ठीक है। कैसे अप्लाई करना उसमें बात करेंगे, उससे पहले जस्ट यहाँ पे देख लेते हैं कि कैसे आपको इसमें जो है कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो एज क्राइटेरिया की बात करें, जनरल कैंडिडेट का चौदह से इक्कीस साल है, ओबीसी चौदह से चौबीस साल, एससी एसटी चौदह से छब्बीस साल एंड आपका हाइट होना चाहिए मिनिमम वन थर्टी सेवन सेंटीमीटर और वेट होना चाहिए मिनिमम twenty five point four K G. आपको टेंथ पास होना है मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, ठीक है। एंड अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो वो डिजायरेबल है, जिसको ट्वेल्थ जो पास होगा आईटीआई के साथ साथ ट्वेल्थ भी होगा वो प्रेफर किया जाएगा टेंथ वालों से ज़्यादा। आईटीआई पास होना है एनसीवीटी में मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ आपका कम से कम पैंसठ परसेंट नंबर होना चाहिए। अप्रेंटिस के लिए जो आपको अप्लाई करना है Apprenticeship India dot G O V dot in से, ठीक है, सिर्फ ऑनलाइन फॉर्म ही लिए जाएंगे आपके। इसके साथ साथ अगर यहाँ पे बात करें तो आपका जो रिटन एग्जाम होगा वो कंडक्ट किया जाएगा mathematics, general science and general knowledge of high school standard, उसके बेसिस पे आपका जो है सिलेक्शन होगा इसमें, ठीक है। Email ID, mobile number, Aadhaar number, ये सब कुछ आपके पास, आपका आईडी प्रूफ सब कुछ रहेगा तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। कोई टीए डीए यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा जब आप रिटन एग्जाम के लिए जाएंगे या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो। इसके साथ साथ जो डिटेल नोटिफिकेशन वो आर डी एस डी की वेबसाइट पे भी अवेलेबल, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। एंड लास्ट डेट पहले हमने बता दी पंद्रह अगस्त। बाकी written exam, declaration of merit list, course commencing जब भी स्टार्ट होगा वो सब कुछ आपको आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा उस पर बता दिया जाएगा। वैकेंसी की बात करें, थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, जूम कर लेते हैं। यहाँ पे टर्नर ट्रेड की वैकेंसी है सोलह, मशीनिस्ट की अट्ठारह है, मशीनिस्ट ग्राइंडर की बारह है, सीट मेटल वर्कर की बाईस पोस्ट है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक की छः है, इलेक्ट्रीशियन एयरक्राफ्ट की है यहाँ पे टोटल पंद्रह पोस्ट, कारपेंटर पाँच, मैकेनिक इंस्ट्रूमेंट एयरक्राफ्ट की है पंद्रह, पेंटर जनरल दस, desktop publishing operator power electrician की बारह पोस्ट है। इसके साथ साथ टिग मिग वेल्डर की छः है, क्वालिटी एश्योरेंस असिस्टेंट की आठ है एंड केमिकल लेबोरेटरी असिस्टेंट की चार पोस्ट है। तो ये है पूरा वैकेंसी डिटेल एयरफोर्स का। अब कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। उसके लिए आपको चलना होगा जस्ट आपके अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ तक शायद आपको सारी नोटिफिकेशन, सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। तो आपको आना है कहाँ पे, apprenticeship India dot G O V dot in पे। जब आप लॉगिन कर लेंगे इस पर, अगर आपने इस पर अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, उसको देख के आप कंप्लीट इस पर अपनी प्रोफाइल को हंड्रेड परसेंट कर लीजिए रजिस्ट्रेशन करके, जिससे आप कोई भी अप्रेंटिसशिप आए तो यहाँ से आपको, चाहे आप यहाँ से अप्लाई करें या कई बार आपसे ये नंबर जो है ज़रूर मांगा जाता है। तो लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है तीन डॉट पे एंड अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक करेंगे, नीचे कुछ इस तरह का सर्च क्राइटेरिया का एक ऑप्शन खुल जाएगा, इस तरह का एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको जो है इस्टेब्लिशमेंट नेम टाइप करना है, या हम डिस्क्रिप्शन में कोड दे देंगे वो भी आप टाइप कर सकते हैं। हम आपको टाइप करके दिखा देते हैं क्या टाइप करना है। आप इसमें जस्ट लिखिएगा सिर्फ three B R D air force station Chandigarh, नीचे सेकंड ऑप्शन पे आ जाएगा, इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इस तरह से यहाँ पे देखेंगे फ़िल्टर में लग जाएगा, बस एक ही फ़िल्टर ही लगाइएगा, ठीक है। सर्च क्राइटेरिया में आप जैसे three B R D type करेंगे यहाँ पे, ये चीज़ अपने आप आपको नीचे ड्रॉप डाउन में देखने को मिल जाएगी। जैसे आप फ़िल्टर लगा लेंगे, आप जब नीचे आएंगे आप देखेंगे यहाँ पे पंद्रह अपॉर्चुनिटीज़ हैं ऑलरेडी, अलग अलग ट्रेड की यहाँ दिखेंगी। देखिए क्वालिटी एश्योरेंस असिस्टेंट की है, इसके नीचे मशीनिस्ट ग्राइंडर की है, मैकेनिक इंस्ट्रूमेंट एयरक्राफ्ट की है, ठीक। डेट इसमें देखिए पुराना ही पड़ा, उसको आप छोड़ दीजिएगा, डेट से कोई इशू नहीं है। आप टिग मिग वेल्डर की है और नीचे आएंगे वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक की, जो भी आपका ट्रेड हो उस पर क्या करना है, आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। एनी लोकेशन जहां आपको चंडीगढ़ चूज करना है, ओके कर देना है, अप्लाइड सक्सेसफुली, ठीक है। अभी आपका फॉर्म यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। इसी तरह जो आपका ट्रेड होगा उसी पे आप क्लिक करके अप्लाई कीजिएगा, ऐसे भी किसी भी ट्रेड पे मत क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। अपने ट्रेड पे आपको सिर्फ अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आप चाहें तो यहाँ पे आके अपने डैशबोर्ड पे आके एंड डैशबोर्ड पे आने के बाद एप्लीकेशंस में आके आप चेक भी कर सकते हैं कि आपने कहाँ कहाँ अप्लाई किया है। इसमें आपका जो है दिखने लगेगा कहाँ कहाँ आपने, देखिए three B R D air force station में आपने अप्लाई किया एंड अभी स्टेटस क्या है इसका, पेंडिंग है। पेंडिंग इसलिए है क्योंकि इसका जब रिजल्ट आएगा, कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, तब आपका ये ओके दिखाएगा, मतलब फाइनल दिखाएगा, ठीक। इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं अब आप आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। कोई और डाउट आता है, कोई भी और प्रॉब्लम आती है आपको, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, वहाँ हम आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much.